Hello guys, welcome to study Swot. बारह हजार से कम कीमत वाले चाइनीज स्मार्टफोन को भारत में जल्द ही बैन किया जा सकता है। अगर ऐसा होता है तो Xiaomi, Realme जैसी चाइनीज कंपनियों को बहुत बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि लो रेंज और मीडियम रेंज वाले चाइनीज स्मार्टफोन ही भारत में सबसे ज़्यादा बिकते हैं। लेकिन भारत सरकार की तरफ से आधिकारिक रूप से इसको लेकर कोई बयान सामने नहीं आया है। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि भारत सरकार 12,000 से कम कीमत वाले चाइनीज स्मार्टफोन को बैन क्यों करना चाहती है और भारत को इससे क्या फायदा होगा। इससे पहले आपसे एक प्रश्न है कि बर्मिंघम में खेले गए कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में किस इवेंट में भारत ने सबसे ज्यादा पदक जीता है? वेट लिफ्टिंग, बॉक्सिंग, रेसलिंग और बैडमिंटन। इसका उत्तर आप कमेंट सेक्शन में जरूर दें। सही उत्तर की जानकारी मैं वीडियो के अंत में दूंगा। ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया है कि 12,000 से कम कीमत वाली चाइनीज स्मार्टफोन को भारत में बैन कर दिया जाएगा। भारत में माइक्रोमैक्स, लावा और अन्य दूसरी घरेलू कंपनियों को बढ़ावा देने के लिए ऐसा किया जा रहा है। भारत इस वक्त दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्मार्टफोन मार्केट है, लेकिन इस पर Xiaomi, Realme, Vivo और Oppo जैसी चाइनीज कंपनियों का कब्जा है और ये कंपनियां इतने सस्ते प्राइस पर स्मार्टफोन सेल करती है कि घरेलू कंपनियां इन चाइनीज कंपनियों के आगे टिक ही नहीं पाती। भारत में सबसे ज्यादा पंद्रह हजार से कम कीमत वाले स्मार्टफोन की डिमांड है और इस पर चाइनीज कंपनियों का दबदबा है। चाइनीज कंपनियां अफोर्डेबल बजट में अच्छे फीचर्स उपलब्ध करा देती है, इसलिए भारतीय बाजार में चाइनीज स्मार्टफोन की डिमांड काफी ज्यादा है। इस वर्ष की दूसरी तिमाही में बारह हजार से कम प्राइस में आने वाले स्मार्टफोन की सेल भारत में टोटल स्मार्टफोन मार्केट का एक तिहाई है, जिसमें चाइनीज कंपनियों की हिस्सेदारी 80% है। अगर भारत में इंट्री लेवल पर चाइनीज स्मार्टफोन कंपनियों पर बैन लगता है तो Xiaomi और Realme जैसे चाइनीज स्मार्टफोन ब्रांड को काफी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। चाइनीज स्मार्टफोन कंपनियां वर्तमान में भारत से अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर रही हैं। इन कंपनियों का भारतीय मार्केट पर भरोसा भी बढ़ा है, क्योंकि चाइना में कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के कारण उनका घरेलू मार्केट पूरी तरह से ठप हो गया है। लो रेंज और मिड रेंज वाली स्मार्टफोन मार्केट में चाइनीज कंपनियां इस कदर हावी है कि कोरियाई स्मार्टफोन कंपनी सैमसंग ने मिड रेंज और लो रेंज वाली स्मार्टफोन सेल करना ही छोड़ दिया। सरकार के इस फैसले से सैमसंग को भी फायदा होगा और वह मिड रेंज और लो रेंज वाली स्मार्टफोन पेश कर सकती है। चाइनीज कंपनियों पर बैन की खबरों के बाद Xiaomi के शेयरों में 3.6% की गिरावट देखी गई है। वीवो, ओप्पो और Xiaomi जैसी कंपनियां पहले से ही इनकम टैक्स के निशाने पर है। इन कंपनियों पर टैक्स चोरी का आरोप लगा है। वीवो पर हाल ही में ईडी का छापा पड़ा था, जिसमें टैक्स चोरी और मनी लॉन्ड्रिंग की बात सामने आई थी।
यह पहला मौका नहीं है जब चाइनीज कंपनियों को बैन किया जा रहा है। 2020 में हुए गलवान वैली इंसिडेंट के बाद पबजी सहित 300 से अधिक चाइनीज ऐप्स को बैन कर दिया था। चाइनीज टेलीकॉम कंपनी हुआवे और ZTE के टेलीकॉम उपकरणों पर भी भारत सरकार ने प्रतिबंध लगाया हुआ है। किसी भी बड़े प्रोजेक्ट से चाइनीज कंपनियों से दूरी बनाई जा रही है। भारत का चाइना के साथ ट्रेड डेफिसिट भी बहुत ज्यादा है और इस प्रतिबंध से कुछ राहत मिलने की संभावना है। तो वीडियो की शुरुआत में मैंने एक प्रश्न पूछा था कि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में भारत ने किस इवेंट में सबसे ज्यादा पदक जीता है? तो रेसलिंग में सबसे ज्यादा भारत ने 12 पदक जीता है, जिसमें 6 गोल्ड, 1 सिल्वर और 5 ब्रॉन्ज मेडल शामिल हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में भी भारत ने रेसलिंग इवेंट में 12 मेडल ही जीता था। इस बार एक गोल्ड की संख्या बढ़ गई है। तो ये है इस वीडियो का एंड। आशा करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Study Swot को सब्सक्राइब करें। Thanks to all of you.